क्वेश्चन नंबर 16, हमें प्रूव करना है जो फंक्शन गिवन है हमारे पास f of x is equal to log sine x, वो हमारा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा इस इंटरवल में और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग होगा इस इंटरवल में। तो करते हैं प्रूफ। तो ये तो काफ़ी आसान है ना, पहले तो एफ डैश एक्स निकालना पड़ता है, तो निकाल लो, क्या वैल्यू आएगी हमारे पास, लॉग साइन एक्स है, लॉग को करो differentiate with respect to x तो हमें वन ओवर में साइन एक्स मिल जाएगा। फिर साइन एक्स को करो डिफ्रेंशिएट तो हमें कॉस एक्स मिल जाएगा, तो इंटू में कॉस एक्स, तो कॉस ओवर साइन हमारा कॉट होता है, तो कॉट एक्स हमारे पास आया एफ डैश एक्स की वैल्यू। अब मुझे बताओ जीरो से पाई बाय टू में हमारा एफ डैश एक्स जो कि कॉट एक्स है वो ग्रेटर देन जीरो आएगा, स्मॉलर देन जीरो आएगा। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन ग्रेटर देन जीरो ही होते हैं, तो ये तो ऑब्वियस बात है कि हमारा एफ डैश एक्स जो है वो ग्रेटर देन जीरो आएगा। इससे क्या पता चलता है हमें, दिस इम्प्लाइज जो हमारा फंक्शन है एफ ऑफ एक्स वो क्या है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है इन इंटरवल किसमें, जीरो से पाई बाय टू में। आप चाहो तो रीजन ले सकते हो क्योंकि बिकॉज, uh, इन इंटरवल, uh, जीरो से pi by two means first quadrant every trigonometry functions are positive, so f dash x is, uh, greater than zero. आप चाहो तो लिख सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं इस इंटरवल की, तो मुझे बताओ एफ डैश एक्स की वैल्यू क्या आएगी, कौन सा क्वाड्रेंट है ये, सेकंड क्वाड्रेंट। सेकंड क्वाड्रेंट में हमारा साइन पॉजिटिव होता है और कॉसेक पॉजिटिव होता है, सबको पता है बात। तो नेगेटिव क्या होता है, नेगेटिव हमारा बाकी सब होते हैं, टेन कॉट सेक कॉसेक। तो अभी बात कर रहे हैं हम कॉट की, तो कॉट नेगेटिव होता है हमारा पाई बाई टू से पाई में सेकंड क्वाड्रेंट में, तो ये क्या आएगा हमारे पास, लेस देन जीरो आएगा। तो इससे क्या पता चलता है हमें कि हमारा फंक्शन जो है एफ ऑफ एक्स जो है, जब भी लेस देन जीरो होता है हमारा एफ डैश एक्स, तो हम कहते हैं कि हमारा फंक्शन एफ ऑफ एक्स वो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है इन इंटरवल, किसकी बात कर रहा हूँ मैं, पाई बाई टू से पाई बाई टू। रीज़न क्या है, रीज़न ये है कि सेकंड क्वाड्रेंट में हमारा कॉट, अ, नेगेटिव होता है, ठीक है, ओके।